कास्ट एक सच्चाई हो सकती है राजनीति की, लेकिन एकमात्र सच्चाई नहीं हो सकती है। आप जब वोट करने जाते हैं तो आप ज़रूर ये भी सोचते हैं कि कौन वो व्यक्ति होगा, कौन सा दल होगा या कौन सी सरकार होगी या कौन सा नेतृत्व होगा जो हमारे समाज के लिए, हमारे गांव के लिए, हमारे विधानसभा के लिए, तमाम जगह के लिए काम करेंगे। और जब काम और विकास की बातें आएंगी तो सबके दिमाग में बस एक ही नाम आता है, वो है नीतीश कुमार।
नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top में। मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। उपचुनाव हो गए हैं दो सीटों पर बिहार में, तारापुर और kusheshwar asthan. ऐसे में आज का दिन एक तारीख बहुत अहम है, क्योंकि दो नवंबर को कल काउंटिंग होनी है और कल जीत और हार का फैसला होना है। और जो सभी पार्टियां हैं वो उन्होंने दावा किया है कि हम वहां से दोनों सीट जीत रहे हैं। हम बात कर रहे हैं राजद। राजद ने भी कहा है कि हम उपचुनाव नहीं हारते हैं और उपचुनाव में जो हमारा रहा है बीते दिनों का रिकॉर्ड वो हम जीतते रहे हैं। और JDU की तरफ से भी लगातार ये बातें सामने आती रही है कि हमारा जो दोनों परंपरागत सीट रही है हम नहीं हारेंगे। वहीं महागठबंधन से कांग्रेस टूट गई है, वो भी अलग चुनाव लड़ रही, उन्होंने भी दावा किया है कि हम भी जीतेंगे। उन तमाम विषयों पर आज हम बात करने के लिए निखिल मंडल जो कि JDU के प्रवक्ता हैं उनके पास पहुंचे हैं। आज का दिन बहुत अहम है। निखिल जी, किस तरह देखते हैं कल काउंटिंग होनी है, किस तरह जीत का आ, क्या है अब?
देखिए, वैसे तो चुनाव जब डिक्लेयर हुआ था तब भी हमने शुरू से ही कहा कि हम अस्वस्थ हैं, क्योंकि लगातार पिछले जितने चुनाव हुए हैं वो परम, जो आप पहले भी अभी कह रहे थे कि ट्रेडिशनली हम लोग की वो सीट रही है, JDU के लोग जितने कैंडिडेट जब जब खड़े हुए तो वहाँ की जनता ने आशीर्वाद दिया है। और एक साल पहले भी हम लोगों ने ही चुनाव जीता था, तो इस बार का भी चुनाव में जितने सारे कार्यकर्ता गए या नेतागण गए, हमारे विधायक गए, सब लौट के आए। और जो फीडबैक के हिसाब से हम पूर्णतः कह सकते हैं कि आशीर्वाद फिर से कल हमें जनता ही, हमें ही देगी।
तो पूरा आप आश्वस्त हैं, कल जो दो नवंबर है काउंटिंग होनी है, शाम आते आते रिजल्ट घोषित हो जाएगा, बारह बजे तक ही लगभग तय माना जाए कि हाँ एक पता चल जाएगा कि एग्जिट रुझान क्या है आ, वोटिंग का। तो ये एक बात बताएं निखिल जी कि आप लोगों ने लगातार वहाँ पे कैंपेन किया है, राजद के लोग भी लगातार कैंपेन कर रहे थे, आप बता रहे हैं कि वहाँ से अच्छा फीडबैक आया, लेकिन इस बार जो समीकरण है, आ, खास करके हम बात करें टिकट देने का समीकरण बिल्कुल सभी पार्टियों का अलग है। हम बात करें JDU की, JDU तो पुराने अपने स्टैंड पे जिस तरह से पहले देती रही थी टिकट उसी तरह से, लेकिन राजद का जो स्टैंड है वो यादव को जो आमवाई समीकरण की बात हो रही है, उन्होंने इस बार बिल्कुल अलग हट करके बनिया समाज के लोगों को टिकट दिया है। तो क्या ये फैक्टर कुछ प्रभावित कर सकता है परंपरागत सीट जो कह रहे हैं आप?
देखिए, हम शुरू से ये कहते आए हैं और ये इसलिए सिर्फ नहीं कहते आए हैं क्योंकि हम करते हैं, वो कहते ये आए हैं कि हम ए टू जेड की पार्टी हैं। पहली बात, कास्ट एक सच्चाई हो सकती है राजनीति की, लेकिन एकमात्र सच्चाई नहीं हो सकती है।
आप जब वोट करने जाते हैं तो आप ज़रूर ये भी सोचते हैं कि कौन वो व्यक्ति होगा, कौन सा दल होगा या कौन सी सरकार होगी या कौन सा नेतृत्व होगा जो हमारे समाज के लिए, हमारे गांव के लिए, हमारे विधानसभा के लिए, तमाम जगह के लिए काम करेंगे। और जब काम और विकास की बातें आएंगी तो सबके दिमाग में बस एक ही नाम आता है, वो है नीतीश कुमार। तो समीकरण भले ही उन्होंने बदल लिया। अब मैं इससे पीछे जाता हूँ कि एक साल पहले जब कांग्रेस और आरजेडी जब साथ में चुनाव लड़ रही थी तब ये हार गए, पहली बात। दूसरी बात कि उस समय एक वोट कटवा थे जो इस बार भी लड़ रहे हैं, लोजपा। उस समय उन्होंने एक भ्रम का जाल फैलाया था कि बीजेपी ही लोजपा है, लोजपा ही बीजेपी है। वो भी एक्सपोज हो चुके हैं। आज की डेट में उनकी स्थिति क्या है? ना उनका दल उनके साथ है, ना उनका छाप उनके पास है, ना एमएलए है, एमएलसी है, ना एमपी है, कोई नहीं है।
लेकिन इस कन्फ्यूज़न से कहीं ना कहीं झटका तो आप ही लोगों को लगा है।
नहीं तो हमने तो वही कहा, वही तो क्लियर कर रहा हूँ कि पिछले बार उन्होंने ये कंफ्यूजन फैलाया जो काफ़ी हद तक सफल भी हुआ। अब तो एक्सपोज हो चुके हैं, अब तो सबको पता है कि उनकी स्थिति क्या है और किनके साथ हैं, है भी कि नहीं है, या पार्टी भी उनकी है कि नहीं। तो उनको भी हम लोग नहीं मान के चलते हैं क्योंकि जनता ने ही उन्हें नकार दिया। तो कुल मिलाकर अगर महागठबंधन की बात की जाए तो अगर वो लोग टूट गए हैं फाइनली अगर, तो सब सब जगह से अगर आप कैलकुलेट कीजिएगा तो घाटे में तो वही लोग हैं। तो फिर ऐसा, और एक साल पहले ही चुनाव हुआ, एक साल में ऐसा तो है नहीं कि राजद के लोगों ने या कांग्रेस के लोगों ने उस दो सीटों में जाके कुछ ऐसा अलग कर दिया, जनता का दुख सुख में साथ दे दिया, तो ऐसा भी नहीं हुआ। तो इसलिए कह देना अलग बात है। और बाकी मैं तो शुरू से कह रहा हूँ कि दो तारीख के आठ बजे तक आप लोग जीत जाइए, उसके बाद तो हम ही को जीतना है।
निखिल जी, ये बताइए कि बीजेपी का जो वोटर है वो कहा जाता है कि सवर्ण है, क्या वो आपके तरफ टर्न आउट हुए हैं इस बार, क्या लगता है?
देखिए, हमने कुल मिला के जितने फीडबैक्स लिए तो उसमें एक ही मुद्दा सामने आया कि तमाम, हम जब कह रहे हैं कि ए टू जेड, तो हम ये उसमें सभी आ जाते हैं कि समाज में जितने तरह के समीकरण हैं, जितने तरह के धर्म हैं, जितने तरह की जाति हैं, सभी कोई विकास के नाम पे सबने वोट किया है। और कहीं से भी इस तरह के जितने कंफ्यूजन है, और आप एक एक दिन और चलने दीजिए, राजद की तमाम जितने सारी कंफ्यूजन फैलाए गए हैं कि ये समीकरण टूट गया, ये जाति टूट गई, सब कुछ क्लियर हो जाएगा और उन्हें बड़ा झटका लगेगा कि एक मुस्त होकर के, एकजुट होकर के सभी ने एक ही पक्ष में वोट किया है, वो पक्ष है एनडीए।
इस बार चिराग पासवान इस कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं कर रहे हैं, क्या लगता है चिराग पासवान का क्या स्टैंड रहेगा? क्या तीसरे नंबर की पार्टी बनेगी या फिर कुछ वोट नहीं आएगा?
देखिए, चुनाव निश्चित रूप से सब कोई कोई भी दल अगर चुनाव लड़ता है तो निश्चित रूप से वो अपने तरफ से दी बेस्ट देता है। उनके साथ परेशानी भी है जो कि आपको प्रैक्टिकली मानना पड़ेगा। नए छाप को लेके गए हैं, नई पार्टी को लेकर के गए हैं, आज उनके साथ उनके परिवार के लोग भी नहीं हैं, उनके साथ कहिए कि संगठन के लोग हट गए हैं। तो कुल मिला के एक नई पार्टी के तौर पे वहाँ आप कहिए कि चिराग जी ने शुरुआत की है। तो बाकी तो जनता मालिक है किस तरह से उन्हें स्वीकार करती है या नहीं, लेकिन मुझे जो फीडबैक के हिसाब से जो स्थिति लगी तो बहुत ही बुरे स्थिति में रहेंगे ये लोग।
निखिल जी, एक बात सामने आ रही है, जो हम फील्ड पे काम कर रहे थे, लोगों से पूछ रहे थे, तो एक बात सामने आई कि पिछले बार जो आपने 2020 के चुनाव में वादा किया था, एनडीए की तरफ से कहा गया था कि 19 लाख रोजगार देंगे, लेकिन एक साल होने वाला है, फिर से उपचुनाव हो रहे हैं और इस दरमियान लोगों को एक नौकरी नहीं मिली है, रोजगार नहीं मिली है जो लोग कह रहे थे। क्या ऐसे में फिर से नीतीश कुमार को वोट करना लोग करेंगे? आ, लग रहा है आपको लोग कर रहे हैं?
देखिए, हम जब कहते हैं तो हवा हवाई नहीं कहते हैं, और सबने देखा है कि सरकार के गठन के बाद पहले कैबिनेट में ये अप्रूव भी हुआ और कोई रोजगार या रोजगार सृजन की बात कोई स्विच नहीं है कि आपने दबाया और वेरी नेक्स्ट डे सब कुछ हो गया। ऑन प्रोसेस होता है सब कुछ। और जो चुनाव के बाद की बात भी की जाए तो अगर आप कहेंगे कि एक साल, तो मैं भी मानता हूं कि एक साल में आप कह सकते हैं कि बारह महीने हो गए, लेकिन सभी ये भी जानते हैं कि हमने बारह महीने में लगभग महीने आधे से अधिक महीने हमने कोरोना काल में ही बिताया है। तो ऐसे में चीज़ें भी धीमी हुई, ये भी एक फैक्ट है। लेकिन जो हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि जो हम कहते हैं वो करते हैं, इसको लेकर के जनता जानती है कि अगर नीतीश कुमार जी ने कहा है और उसे पहले कैबिनेट में पास भी किया है तो वो जनता तक जल्द पहुंचेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ निखिल मंडल बात करने के लिए मौजूद थे, जिन्होंने तमाम सवालों को लेकर के जवाब दिया है और मुखर होकर के जवाब दिया है और कहा है कि जो दोनों हमारी परंपरागत सीट है, हम शुरू से कहते आ रहे हैं, तारापुर kusheshwar asthan हमारे यहाँ पे जीत सुनिश्चित है, राजद को हल्ला करने दीजिए। तो बने रहें The India Top के साथ, मैं हूं आपके साथ विशाल, धन्यवाद।